हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज हम पढ़ने वाले हैं इनकम एंड Expenditure अकाउंट के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो अक्सर एग्जामिनेशन में पूछ लिए जाते हैं। तो इन पॉइंट्स को खत्म करने के बाद ये पार्ट 6 है हमारा NPO, आपको पता है 10 नंबर का चैप्टर है। तो इसको खत्म करने के बाद हम लोग इसके बाद जो फुल फ्लेज क्वेश्चन होता है, जो एग्जामिनेशन में 6 मार्क्स तक का आता है, हम वो पढ़ेंगे। फिर 2020 का जो बोर्ड का क्वेश्चन पेपर है उसमें जो क्वेश्चन आया हुआ है वो भी हम सॉल्व करेंगे। तो अगली जो वीडियो होने वाली है क्लास सारी की सारी वो सिर्फ फुल फ्लेज क्वेश्चन पे होगा। तो अभी तक आपने अच्छे से कर लिया होगा, तो उम्मीद है आपने बाकी के 5 पार्ट जरूर देखा होगा। इसी तरीके से हमारा पूरा बीएसटी का और इकोनॉमिक्स की भी सीरीज है, पूरे आपके नए सेशन के लिए कंप्लीट सीरीज, आप उसको देख सकते हो पूरे कोर्स की, पूरे सिलेबस की। तो चलो, ज्यादा पॉइंट्स नहीं है, सिर्फ 10 पॉइंट मैंने रखे हैं इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट है, और इसमें से बहुत सारे पॉइंट तो आप तो अभी तक मैंने बता दिए हैं, जो बाकी बचे हुए पॉइंट्स हैं क्लास वो भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट जो है वो है एंट्रेंस फीस। देखो, जब भी NPO के अंदर किसी भी मेंबर की एंट्री होती है ना, उसको एक अमाउंट देना पड़ता है, that is called entrance fee, और ये रेवेन्यू नेचर का है। और अगर हम उसको रेवेन्यू नेचर का मानते हैं, अगर क्वेश्चन साइलेंट है, मान लो आपको सीधा बोला एंट्रेंस फी, तो आप उसको कहां भेज देना, इनकम एंड Expenditure में भेज देना क्रेडिट साइड, ये मान के कि वो रेवेन्यू है। लेकिन अगर क्वेश्चन कहता है कि ये कैपिटल नेचर का है तो वो कहां जाएगा, बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड। सिंपल सी बात है, कोई भी कमाई रेवेन्यू नेचर का अगर है, कोई भी कमाई, कोई भी इनकम अगर रेवेन्यू नेचर का है तो वो इनकम एंड Expenditure में जाएगा क्रेडिट, और अगर वो कैपिटल नेचर का है तो वो बैलेंस शीट में जाएगा लायबिलिटी साइड, ध्यान रखना। और कोई भी एक्सपेंस अगर रेवेन्यू नेचर का है तो वो इनकम एंड Expenditure में आएगा डेबिट, और बैलेंस शीट में कहां जाएगा एसेट। इस बात को ध्यान रखना, आप चाहो तो लिख सकते हो, कोई भी एक्सपेंस हो, कोई भी एक्सपेंस अगर वो रेवेन्यू नेचर का है तो वो जाएगा इनकम एंड Expenditure अकाउंट में जाएगा डेबिट, और अगर वो कैपिटल नेचर का है तो बैलेंस शीट में एसेट साइड जाएगा। जैसे अगर मैं बिल्डिंग का डेप्रिसिएशन की बात करूं तो वो रेवेन्यू है, इनकम एंड Expenditure में डेबिट जाएगा। लेकिन अगर मैं बिल्डिंग खरीदने की बात करूं, मशीन खरीदने की बात करूं, परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट की बात करूं, तो कैपिटल नेचर का है तो वो बैलेंस शीट में जाएगा एसेट साइड, फिर वो इनकम एंड Expenditure में नहीं जाएगा। उसी तरीके से क्लास कोई भी इनकम हो, कोई भी इनकम, तो वो इनकम एंड Expenditure में क्रेडिट आएगा। लेकिन अगर वो इनकम कैपिटल नेचर का है तो वो क्लास बैलेंस शीट में जाएगा किस साइड, एसेट साइड। क्लियर है यहां तक? सॉरी, बैलेंस शीट में जाएगा लायबिलिटी साइड। तो यानी कि अगर आपको एंट्रेंस फीस दिया हुआ है तो आप उसे इनकम एंड Expenditure में भेज देना, लेकिन अगर क्वेश्चन बोलता है कि कैपिटलाइज हो गया तो वो बैलेंस शीट में जाएगा लायबिलिटी साइड। एक एग्जांपल समझते हैं, आपको एंट्रेंस फीस दिया है 40,000 रुपए, ओके, और एडिशन पॉइंट लिखा है 20% of entrance fee is capitalise. आपको लिखा है 20% ऑफ एंट्रेंस फीस कैपिटलाइज। तो अब आप क्या करोगे, तो 40,000 का 20% 8,000 रुपए भेज देना कहां पे, लायबिलिटी में, और जो 32,000 रुपए है, जो 32,000 रुपए है वो चला जाएगा आपका इनकम एंड Expenditure अकाउंट में, किस साइड, क्रेडिट साइड। 32,000 आएगा क्रेडिट और एट थाउजेंड आ जाएगा बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड। ओके, चलो तो जितना कैपिटलाइज है वो लायबिलिटी और जितना नॉर्मल है वो इनकम एंड Expenditure है। Life membership fee, life time member बनने के लिए मेंबर्स जो हमें पैसा देते हैं that is called life time life membership fee. और लाइफ मेंबरशिप फी जो है वो बैलेंस शीट में जाएगा लायबिलिटी साइड, और ऐड हो जाता है ये कहाँ पे, कैपिटल फंड के अंदर, यानी कि बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड और कैपिटल फंड में ऐड हो जाएगा। क्योंकि जब भी आप क्लोजिंग बैलेंस शीट बनाओगे, हम सीखेंगे भी, उसमें जो ओपनिंग कैपिटल होता है उसको बोलते हैं कैपिटल फंड, उसी में क्या ऐड हो जाएगा, लाइफ मेंबरशिप फी। अगर आप इसको लायबिलिटी साइड दिखा देते हो तो भी ठीक है, कैपिटल फंड में ऐड कर देते हो तो भी ठीक है, पर बेहतर यही है कि आप इसको कैपिटल फंड में ऐड कर देना, यानी कि ये इनकम एंड Expenditure में नहीं जाएगा। तो कल को आप जब क्वेश्चन बनाओगे तो लाइफ मेंबरशिप फी आएगा तो उसे इनकम एंड Expenditure मत भेजना, उसे भेजना लायबिलिटी साइड में, ठीक है। Third point, any special receipt, किसी भी स्पेशल काम के लिए अगर आपको रिसीट मिला है, किसी स्पेशल ओकेजन के लिए रिसीट मिला है आपको, तो वो इनकम एंड Expenditure में चला जाएगा क्रेडिट साइड, और उसके लिए जो खर्चा हुआ है वो चला जाएगा डेबिट साइड। सीधी सी बात है, खर्चा डेबिट, कमाई क्रेडिट। जैसे क्लास कंट्रीब्यूशन मिला आपको एनुअल डिनर के लिए, या फिर मान लो सेक्रेटरी के डिनर के लिए कंट्रीब्यूशन मिला है, किसी स्पेसिफिक काम के लिए कंट्रीब्यूशन मिला है, किसी असेट खरीदना, बिल्डिंग बनवाना, इन सब के लिए नहीं, किसी स्पेसिफिक ओकेजन के लिए, किसी फेस्ट के लिए, किसी ड्रामा शो के लिए, किसी भी चीज के लिए, कोई जागरूक करने के लिए लोगों को अगर ओकेजन के लिए मिला हुआ है, तो वो हम इसको भेज देंगे इनकम एंड Expenditure में डेबिट साइड, और उससे जो सॉरी उसको हम भेज देंगे इनकम एंड Expenditure में क्रेडिट साइड, और जो कमाई आई है हम उसको कहां भेज देंगे क्रेडिट साइड, और जो खर्चा होगा उसके रिगार्डिंग उसको भेज देंगे डेबिट साइड। यानी कि किसी स्पेशल रिसीट से कोई पैसा आया मिला है आपको तो वो क्रेडिट, और उसके रिगार्डिंग जो खर्चा हुआ है वो आएगा डेबिट साइड। जनरल डोनेशन, ये मैंने आपको पहले बता रखा है, जनरल डोनेशन जहां पे कोई कंडीशन स्पेसिफाई नहीं होती कि आपको उस पैसे को कहां पे यूज करना है, वो जनरल डोनेशन है, ठीक है। तो उसे कहां भेज देना है, रेवेन्यू रिसीट होती है वो, तो इसे इनकम एंड Expenditure में भेज देंगे क्रेडिट साइड। और अगर वो स्पेसिफिक है, किसी स्पेसिफिक काम के लिए मिला है, बिल्डिंग बनाने के लिए मिला है आपको पैसा, या फर्नीचर के लिए, पवेलियन के लिए, मैच फंड, प्राइज फंड, तो वो क्लास कहां जाएगा, बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड की, वो कैपिटल नेचर का है। तो अगर जनरल डोनेशन है तो इनकम एंड Expenditure, और अगर स्पेसिफिक है तो कहां जाएगा, लायबिलिटी। लेगेसीज, विरासत में जो चीजें मिलती हैं, यानी किसी के विल के अकॉर्डिंग, विल का मतलब यहाँ पे वसीयत है। जैसे मान लो किसी के डेथ से पहले उसने वसीयत पे लिख के आपको कुछ पैसा दे दिया या आपको कोई प्रॉपर्टी दे दी, तो अगर उसने कंडीशन लगा दी है, अगर कंडीशन लगा दी है तो कहां जाएगा बताओ, लायबिलिटी साइड, यानी कि बैलेंस शीट में। और कंडीशन नहीं लगाई है तो आप किसी भी काम से यूज कर सकते हो, इनकम एंड Expenditure में कहां जाएगा, क्रेडिट साइड, यानी कि इनकम मिला है, कंडीशन नहीं है तो क्रेडिट, कंडीशन है तो कहां जाएगा, बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड। ग्रांट, सरकार कोई ग्रांट देती है किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए, असेट खरीदने के लिए, बिल्डिंग बनाने के लिए, सड़क, किसी भी काम के लिए आपको सरकार अगर पैसे देती है तो वो कोई ना कोई स्पेसिफिक पर्पस होगा, सरकार फ्री में ग्रांट नहीं देती है। अगर स्पेसिफिक पर्पस है तो बैलेंस शीट में कहां चला जाएगा आपका, लायबिलिटी साइड चला जाएगा, स्पेसिफिक पर्पस से कोई भी ग्रांट अगर आपको मिला है तो। अब ये है sale of old sport material. मैं आपको स्पोर्ट मटेरियल का सिस्टम समझा देता हूं। शुरू में मान लो जो ओपनिंग स्पोर्ट मटेरियल है या कोई भी ओपनिंग आइटम है वो दस हजार का है और क्लोजिंग स्पोर्ट मटेरियल जो है वो है आपका सात हजार का। इसका मतलब अगर शुरू में दस हजार है तो बैलेंस शीट में असेट चला जाएगा ओपनिंग बैलेंस शीट में, और ये जो क्लोजिंग स्पोर्ट मटेरियल है वो क्लोजिंग बैलेंस शीट में असेट साइड चला जाएगा। और इस पे जो भी आपने यूज किया, अगर शुरू में था दस हजार और एंड में सात हजार है, यूज किया तो ये स्पोर्ट मटेरियल कंज्यूम हो गया। और स्पोर्ट मटेरियल जो कंज्यूम किया है, हमने अलग से टॉपिक के अंदर भी पढ़ रखा है स्पोर्ट मटेरियल कंज्यूम, तो वो इनकम एंड Expenditure में कहां चला जाएगा, डेबिट साइड। समझ रहे हो बात को? तो इस सिचुएशन में अगर आपने कोई स्पोर्ट मटेरियल सेल किया है तो वो इससे क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। परचेज किया है तो वो इसमें प्लस हो जाएगा और फिर मटेरियल कंज्यूम निकलेगा। एग्जाम्पल, अगर आपने दो हज़ार का सेल किया और तीन हज़ार का परचेज किया तो शुरू में कितने का था, दस हज़ार का। सेल कितना किया, दो हज़ार, खरीदा कितने का है, तीन हज़ार, तो एंड में तुम्हारे पास होना कितना चाहिए, तुम्हारे पास एंड में होना चाहिए ग्यारह हजार, पर है कितने का, सात हजार। इसका मतलब तुमने कंज्यूम कितने का कर लिया बताओ जरा, चार हजार। ये हमने स्पोर्ट मटेरियल कंज्यूम टॉपिक के अंदर पढ़ रखा है, आप उसको ढंग से देख लेना उस पार्ट को। NPO दस नंबर का चैप्टर है, कोई लापरवाही नहीं होनी चाहिए, शुरू से एकदम अच्छे से परफेक्ट तरीके से दो दो बार भले क्यों ना देखना पड़े, आप प्लीज उसको अच्छे से करो। दस नंबर का चैप्टर हम लापरवाही बिल्कुल नहीं कर सकते इसके अंदर। तो ये मैंने पहले ही पढ़ा रखा है, मैंने आपको रिपीट भी करा दिया यहाँ पे। लेकिन इस सेल पे कोई गेन हुआ है, कोई लॉस है, अगर लॉस है तो वो इनकम एंड Expenditure में डेबिट, और गेन है तो वो इनकम एंड Expenditure में क्रेडिट, यानी कि सेल वैल्यू को रिकॉर्ड नहीं करना है। ये पूरा स्पोर्ट मटेरियल का कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे मैंने बता भी दिया आपको। If sport material is shown in the balance sheet, sport material अगर बैलेंस शीट में जा रहा है और वो उसका जो कंज्यूम किया आपने स्पोर्ट मटेरियल्स को, अगर वो आप डेबिट साइड दिखाते हो इनकम एंड Expenditure में, तो उस सिचुएशन में जो भी सेल हुई है वो सेल क्या करेंगे, असेट में से लेस कर देंगे और परचेज असेट में प्लस, प्लस हो जाएगा। लेकिन उस सेल पे कोई गेन है तो वो क्रेडिट साइड जाएगा, अगर कोई लॉस है तो वो इनकम एंड Expenditure में डेबिट साइड। अगर कभी आप ओल्ड स्पोर्ट मटेरियल को ही डेबिट साइड दिखाते हो, जैसे मैंने मान लो दो हज़ार का स्पोर्ट मटेरियल खरीदा और आपने उसको आ, वो कैपिटल नेचर का नहीं है, वो रेवेन्यू नेचर का है, तो आपने उसको डेबिट साइड दिखा दिया इनकम एंड Expenditure में, तो उस टाइम पे अगर उसकी सेल हो जाती है तो सेल वैल्यू को कहाँ दिखा दो, क्रेडिट साइड। खरीदा डेबिट तो सेल कहाँ जाए, क्रेडिट। बट ये केस बहुत कम यूज होता है, नॉर्मली आपको जो नाइंटी नाइन परसेंट केस में यही यूज होगा। स्पोर्ट मटेरियल का जो प्रॉफिट लॉस है वही हम इनकम एंड Expenditure में दिखाते हैं, उसकी वैल्यूज को नहीं दिखाते। नेक्स्ट है क्लास, अगर आपने कोई न्यूज़पेपर लगवाया, आप सबके घर पे भी न्यूज़पेपर आता होगा, तो आपको पता है महीने का आपको कुछ अमाउंट तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, दो सौ, ढाई सौ, जो भी आप अमाउंट देते हो तो वो आप देते हो, तो वो इनकम एंड Expenditure में कहाँ चला जाएगा, डेबिट साइड। क्यों? चाहे आप क्लास कोई पीरियडिकल खरीद रहे हो क्लास, या फिर कोई न्यूज़पेपर की तरह होता है पीरियडिकल्स भी, पर्टिकुलर पीरियड, जैसे, जैसे कोई भी मैगजीन वगैरह आती है किसी पर्टिकुलर टाइम के लिए, जैसे यो-, योजना मैगजीन आती है किसी एक एक महीने की, तो वो पीरियडिकल्स हो जाता है। तो मैगजीन हो गया, न्यूज़पेपर हो गया, पीरियडिकल्स हो गया, ये सारी चीजें जो हैं अगर आप खरीदते हो तो ये कोई असेट थोड़ी है आपकी, ये इनकम एंड Expenditure में चला जाएगा किस साइड, डेबिट साइड। और कल को आप उसे बेच देते हो, पुराने रद्दी पेपर वगैरह बेच देते हो, तो वो आ जाएगा इनकम एंड Expenditure में credit side, old of old sale of old newspaper. Clear है यहाँ तक? इसके बाद लास्ट है क्लास क्वेश्चन पॉइंट नंबर टेन और लास्ट पॉइंट है तो यहाँ पे अगर कोई गेस्ट लेक्चर देने आ गया टीचर आपके पास, मेहमान नवाजी खर्चा, आपके यहाँ मेहमान आते हैं ना, तो उनकी मेहमान नवाजी के लिए, रेस्पेक्ट के लिए कुछ खर्चा करते हो आप, चाय पानी, उनको कुछ पैसे देना कि भैया तुमने लेक्चर दिया है, कोई गिफ्ट देना, कोई अवार्ड देना, वो सारी चीजें कहाँ जाती है, वो रेवेन्यू एक्सपेंस है, इसीलिए वो जाती है इनकम एंड Expenditure में डेबिट साइड, यानी कि ऑनरेरियम लिखा होगा तो वो इनकम एंड Expenditure में कहाँ जाएगा, डेबिट साइड जाएगा। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए। फाइनली मैं आपको बता दूं, इनकम एंड Expenditure अकाउंट में यहां पे हम लिखते हैं खर्चे और यहां पे लिखते हैं क्लास इनकम। तो जो भी खर्चा है वो डेबिट साइड आएगा, जो भी कमाई क्रेडिट, लेकिन वो किस नेचर का होना चाहिए, रेवेन्यू नेचर का होना चाहिए। अगर वो कैपिटल नेचर का है तो अगर एक्सपेंस किया है तो वो असेट हो जाएगा, और अगर वो कैपिटल नेचर की इनकम है तो वो लायबिलिटी बन जाएगी, इनकम लायबिलिटी और एक्सपेंस बन जाएगा असेट। क्लियर है? क्योंकि रेवेन्यू नेचर वो नेचर जो डेली बेसिस पे खर्चा होता रहता है, सैलरी देना, एम्प्लॉय को कमीशन देना, इंटरेस्ट देना, ये सब रेवेन्यू नेचर का है। लेकिन बिल्डिंग खरीदना, मशीन खरीदना, फर्नीचर खरीदना, ये कहां पे जाएगा, बैलेंस शीट में जाएगा। अच्छा, मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं बैलेंस शीट के अंदर, इन्वेस्टमेंट से कोई इंटरेस्ट मिल रहा है तो वो इनकम एंड Expenditure में जाएगा, समझ रहे हो। मैंने मशीन खरीदी, असेट में जाएगा, लेकिन मशीन से डेप्रिसिएशन लग रहा है तो वो जाएगा कहां पे, डेप्रिसिएशन लग रहा है तो वो Expenditure में चला जाएगा, इनकम एंड Expenditure में। लोन है, लोन जाएगा लायबिलिटी में, लेकिन लोन का इंटरेस्ट जाएगा इनकम एंड Expenditure में। जो इलेवंथ क्लास में प्रॉफिट लॉस अकाउंट को बनाते थे उसी रूल से ये सारा काम करना है, ठीक है। I hope कि सारे पॉइंट्स आपको समझ में आ गया होगा। अगले वीडियोस के अंदर आप जरूर देखना, मैं क्वेश्चंस कराऊंगा आपको, प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो छह छह नंबर के पेपर में आते हैं, ठीक है। इसको फटाफट लाइक करके अपने सारे दोस्तों में शेयर कर दो। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे।